स्वेंट्स आज हमार टॉपिक है 20 पॉइंट प्रोग्राम सिटेटी पॉइंट्स प्रोग्राम मैं यह कब लॉंच हुआ था यह गौर्ण्मेंट ऑफ इंडिया के दौरा और 1975 में लॉंच हुआ था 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 बट यह जो प्रोग्राम है उसको रिवाइस किया गया जब फर्स 1975 में देन रिवाइस किया गया इसको जब फर्स साइम 1982 में किया गया देन अगें 1986 में रिवाइस किया गया तो यह जो प्रोग्राम है सबसे पहले 1975 में लॉंच हुआ था था कब 1975 में लॉंच हुआ था चेह एंड देन 1982 में इसको रिवाइस किया गया अगें रिवाइस किया गया इसको ओक्या यह जो प्रोग्राम से इसका जो में जो दे अब् दे अब्रेश करना है इंकंट एक्वैलेटी जो हो रही है उसको क्या करना है रिडियूस करना है यह का में अप्जयक्टिव सब इसका जो प्रोग्राम यह है उसको कि जूएन आप्लपमेंट्स टोश्य को क्या करना ये इसको में अब्जेक्टिव से ओके फिर्स क्या अब्जेक्टिव था इसका इराडिकेट करना है जो भी राडिकेट पॉवर्टी पॉवर्टी को बिल्कुल पूरी तरीके से राडिकेट करना है रिड्यूस करना है जो भी इंकम इंक्वैलिटी है रिड्यूस क्या है जो भी इस्प्रैट करना है मतलब जो भी बैनिफिट्स है और डेवलोपमेंट है उनको क्या करना है इस्प्रेट करना है इस एम टू तो स्प्रेड इस एम तो स्प्रेड बैनिफिट्स और डेवलोपमेंट कि यह बेनिफिट्स और डेवलोप्मेंट इस उनको क्या करना है इसके अंदर जो 20 प्रोग्राम्स है 2006 ठीक है 20 प्रोग्राम 2000 यह इसके दो अब्जेक्टिब्स से एडिकेट पावर्टी डिद्विस इंकम इनिक्वालिटी जैने इस एम्टिब्स और डेवलोप्मेंट उनको स्पेड करना है उसका एम अधैन क्या है हम देखेंगे जो भी 20 प्रोग्राम 2006 ठीक है उसमें क्या इंक्लूट्यूट किया गया 20 points and 66 items को इंक्लूड किया गया 2006 में ठीक है समय में आया है कि जो 20-point प्रोग्राम्स है 2006 में इसके अंदर 20-point को तो एड किया गया then 66 items को भी add किया गया okay next इसमें हम देखेंगे जो 20-point से वो कौन-कौन से हैं ठीक है तो जो इसका मेन नाम है 20-point उसका कौन कौन से वह हैं ठीक है तो फर्स्ट है गरीभी हटाओ ठीक है ऐसे लिखना है आपको एक्जाम में जब आएगा तो ऐसे पॉइंट लिखना है गरीभी हटाओ तो क्या होगा इसको Пढ loves , भी अलिकना है दोनों में ऐसे लिखे कैना जब भी आपका आएगा तो गरीभी हटाओ इन पोवर्टी-ईराडीकेशन ऐसे लिखनाँ पोवर्टी-ईराडीकेशन गरीभी हटाओ पोवर्टी-ईराडीकेशन नेक्स है जन्षक्ती मतलब पावर पीपल जन शक्ति पावर टू पीपल थेन थर्ड पॉइंट एक किशान मित्र ठीक है मुझा सपोर्ट टू फार्मर्स यह किशान मित्र ऐसे करके है थेन सपोर्ट टू फार्मर्स थेन फोर्थ बन है हमारा श्रमिक कल्यान ठीक है जो भी लेवर्स है उनके बारे में स्किंस निकाले जाएंगी वह सब इसके अंदर आएगा स्रमिक कल्यान श्रमिक कल्यान मेंस लेबर बेलफियर लेबर वेलफियर देन ओके तो अब इमने फोर पॉइंट पड़े इसके नेक्स फिप्त है मारा श्रमिक कल्यान के बाद है खाद्य सुरक्षा ठीक है खाद्य सुरक्षा मींस फूड सिक्यरिटी खाद्य सुरक्षा मींस फूड सिक्यरिटी अब इमने पाच परच करके पड़ेंगे हम फ्रस्ट है गरीबी हटाओ ठीक है पवर्टी राडिकेशन इसके इंदे जो भी लोग है उन्हों एज़ अने अजुगेट प्रफल्स जो है ठीक है उन्हें क्या करना है पढ़ाना है उन्हें काम दिलवाना है गरीबी को हटाना फ़र्स पॉमिंट आप सेंड जनन्सख्ती भावर घ्यालिक के चाहिए उसके बारे में वताना गएंकहों टर्स उसपॉर्टब होते हैं यहसी सपोर्ट करना है सपोर्स मेंृर के ऊंचिक साथ समिक कल्यान लेवर वेल्फिर काम करने वाली लेबर्स है उनका क्या करना है कल्यान करना आए इसके अंदर वह सब आएगा धेन का दिर सुरक्षा फूट सिक्यारटी जो खाना ले रहे हैं फूट सिक्यारटी के बादर में पता करना इस पॉइंट में ठीक है नेक्स हम सिक्स पढ़ेंगे फुट सिकर्टी यह हमने पाच पॉइंट पड़े नेक्स सिक्स है हमारा सब के लिए आवाज ठीके सब के लिए आवाज हाउस फॉर ओल देन सुद्ध पेजल ठीके क्या है जो भी क्लेनिंग डिक्लें डिंकिंग वाटर यह सब होगा देन मैं लिख रहती हूं 6 clean drinking water then सब के लिए next है सब के लिए आवास ठीक है जो भी लोग है उनको house for all सब को क्या आवास मिलना चाहिए सब के लिए आवास देन था एट पॉइंट जन जन का sauce से ठीक है जो भी जन सकती sauce है ठीक है जो भी health for all सब लोगों क्या मिलना चाहिए health अच्छे से मतलब जो भी treatment है ठीक है वो सब मिलना चाहिए hospital में side disease conditions को लेके वो सब then सब के लिए सिक्षा education to all ये next point था eight nine था हमारा then ten point point था हमारा जो भी welfare of SCST and minorities and OBCC जो भी अनुशूचित जन जाती अल संक्यक एवं अन्य पिश्रा बर्ग के जो लोग है उन्हें क्या करना है कल्यार देना ये इसके point थे next है महिला कल्यार ठीक है बूमन्स welfare then 12th point था बाल कल्यार ठीक है चाइल्ड welfare then 13th था हमारा यूबा विकास यंग डेवलप्मेंट and 14th जो भी बसी सुधार जो भी improvement of slums जो भी slums है उनका improvement करना है then श्रमिक सुरक्षा ठीक है जो भी सामाजिक सुरक्षा सरी social welfare ये 15th point था 16th point में ये था कि जो भी grameen जो सडक है ठीक है गाउं की जो सडक है उनको सही करवाना rural roads ठीक है then था grameen उर्जा ठीक है next था हमारा बस्ती सुधार then पिश्रा छेत्र का विकास then E सर्षान ठीक है ये सारे 20 points है हमारे मैं फिर से revise कर रही हूं 20 points जो प्रोग्राम है वो लॉंच हुआ था government of India के थू 1975 में इसको जब revise किया गया तो 1982 में revise किया गया उसके बाद अगेन फिर से revise किया गया 1986 में then 2006 में इसमें 66 20 points के साथ 66 items से भी include किये गए इसके जो भी objectives थे first objective था eradicate करना है poverty को और reduce करना है जो भी income inequalities है उनको then इसका जो प्रोग्राम है उनका main aims ये था कि spread करना है जो भी benefits है development के जो भी benefits of the development है उनको क्या करना है spread करना लोगों तक पहुचाना है then हमने 20 points पड़े उनमें सब भी ये तक poverty eradication, power to people then support to farmers, family welfare education to all health for all then income equality welfare of SCST minorities ये सब था then woman welfare, child welfare ये सारे points थे 20 points of program में students आपको इसके regarding कोई doubt है so please ask me and thank you class